Hello friends, welcome to my channel Swati's Rasoi.
आज मैं bidiya बनाने जा रही हूँ। यह चना साग से बनाया जाता है। यह बिहार में बहुत ही फेमस है। सर्दी के मौसम में जब चना साग इजीली मार्केट में मिलता है, उस समय इसे बनाते हैं और इसे स्टोर करके रख लेते हैं। गर्मी के सीज़न में या कभी भी जब घर में सब्ज़ी नहीं होती है, उस समय आप इसकी सब्ज़ी बना सकते हैं। इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और कम समय में बनती है। आप इसे ज़रूर बनाइए। इसे देखने के लिए पूरी वीडियो को देखिए। आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और रिलेटिव में से शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए, उसके बाद बेल आइकॉन को दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे।
यहाँ मैंने आधा केजी चना साग लिया है, जिसे पानी से अच्छे से धो लिया है और इसे अच्छे से साफ़ करके अरेंज करेंगे। जैसे मैंने प्लेट में दिखाया है उस तरह से साग को हम अरेंज करेंगे। देखिए, मैंने साग को अरेंज कर लिया है। अब इसे एक दिन के लिए धूप में रखेंगे, जिससे कि इसका पानी सूख जाए और यह थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। धूप में रखने से चना साग बिल्कुल सूख गया है। अब यह bidiya बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। अब हम इस साग से bidiya बनाएंगे।
urad dal के बेसन में पानी डालकर उसका स्मूथ सा घोल तैयार कर लेंगे। घोल ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए। देख लीजिए कितनी अच्छी बनी है।
थोड़ा सा सॉफ्ट किया हुआ चना साग लेंगे, उसे urad dal के बेसन के घोल में लपेटकर उसका एक्स्ट्रा बेसन निकाल लेंगे। यह bidiya है। एक मैं और बनाकर आपको दिखाती हूँ। यह देखिए, इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे बनाइए। इसी तरह हम बाकी के bidiya भी बना लेंगे। मैंने सारा bidiya बना लिया है। अब इसे धूप में तीन से चार दिन तक सुखाएंगे।
bidiya सूख गया है। देखिए यह इस तरह से दिखता है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके साल भर तक रख सकते हैं, यह ख़राब नहीं होता है।
गर्मी के सीज़न में या कभी भी जब घर में सब्जी नहीं होती है उस समय आप आलू के साथ मिलाकर इसकी सब्जी बना सकते हैं। यह बहुत टेस्टी बनता है। इसे बनाइए। आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी अपना एक्सपीरियंस नीचे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल को ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देखते हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए। Thank you.